आपको पता है पिछले साल पूरी दुनिया में करीब 96 लाख और भारत में करीब 8 लाख लोगों की कैंसर के कारण मौत हुई है तो जब आप और मैं अपना ये नया साल मना रहे थे तो दुनिया में करीब 96 लाख लोग सिर्फ कैंसर की वज़े से ये नया साल नहीं देख पाए WHO के मताबिक पूरी दुनिया में होने वाली deaths के कारणों में कैंसर दूसरे नंबर पे आता है एक और बात क्या आपको पता है कि हम सबके शरीर में पहले से ही कैंसर सेल्स मौझूद होते हैं लेकिन फिर हम सबको कैंसर क्यों नहीं होता तो अगर आप भी कैंसर के बारे में अपनी जानकारी बढ़ाना चाहते हैं तो आपके वीडियो देख लीजिए जी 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 प्ले कर दिये तो कैंसर को जानने से पहले आईए हम थोड़ा सा अपने शरीर को जान लेते हैं हमारा पूरा शरीर अलग-अलग ओर्गन से बना होता है जैसे दिल, लिवर, किड्नी, आदी और ये सारे ओर्गन्स छोटे-छोटे सेल्से मिलकर बनते हैं तो हमारी पूरी बॉड़ी में ये सेल्स लगातार डिवाइड होकर बढ़ते रहते हैं और पुराने मरे हुए सेल्स की कमी को पूरा करते रहते हैं तो हम सब लोग एक cell से इतने हट्टे-गट्टे इंसानों में इन cells की लगाता divide होने की वज़़से ही बदले हैं Cells के अंदर मौजूद DNA हमारे इन cells को guide करता है कि उन्हें क्या करना है और कैसे करना है DNA हमारे cells का एक तरह का software होता है जिसके अंदर सारी information मौजूद होती है और हमारे cells का divide होना, ना होना, कब होना ये सब DNA ही तै करता है लेकिन कभी कबार DNA में कोई बदलाव या गलती हो जाने की वज़े से एक खराब cell बन जाता है जिसे हम cancer cell भी कहते हैं ये cancer cells अपना काम सही से नहीं करते और बीना जरूरत के बढ़ते रहते हैं रोजमरा में हमारे शरीर में ऐसी कई गलतियां होती रहती हैं और ये खराब cells बनते रहते हैं और इसलिए हम कहते हैं कि हम सब के अंदर ये cancer cells मौजूद होते हैं लेकिन ये खराब cells cancer में तबदिल इसलिए नहीं होते क्योंकि इन गलतियों को हमारा शरीर पकड़ लेता है और इन्हें फीक कर दिया जाता है पर जब हमारा शरीर इन खराब cells की growth को नहीं रोग पाता तो ये खराब cells इकटा होकर cancer का रूप ले लेतें क्योंकि ये cancer cells अपना काम सही से नहीं करते हैं और बेवज़ा बढ़ते रहते हैं जिस भी organ में बनना शुरू होते हैं उस organ में होने वाले काम रुख से जाते हैं और एक भी organ के काम रुखने की वज़े से हमारा पूरा शरीर परिशानी में आ जाता है शुरू में ये cancer cells एक जगा पर इखटा होकर एक गुच्छा सा बना लेते हैं जिसे हम tumor भी कहते हैं और इस stage के cancer को primary stage का cancer का आ जाता है लेकिन जब ये cancer cells खून के द्वारा पूरे शरीर में फैल जाते हैं तो इस stage को secondary stage का cancer का आ जाता है और इस stage के patient को ठी करना और भी मुश्क cancer के पाए जाते हैं ये बात सच है कि DNA में defect कभी भी आ सकता है लेकिन अगर हम अपने शरी को स्वास्त नहीं रखते हैं तो ये defects और भी जादा बढ़ जाते हैं जैसे हम example लेते हैं typing का तो जब भी हम keyword से type करते हैं तो गलती होने के chances हमेशा रहते हैं लेकिन अगर हम बिमार ह हैं या हम ठके हुए हैं या नीन में हैं तो ये गलतियां और भी बढ़ जाती हैं तो उसी तरह ऐसे बहुत सारे factors हैं जिसकी वज़े से हमारे DNA में changes आ सकते हैं और हमें cancer हो सकता है इन में से सबसे उपर आता है तंबाकू का इस्तेमाल और WHO के मुताबिक cancer से मरने वाले देख सकते हैं तो तंबाको का सेवन शराब का सेवन खराब खान पान जिसमें फल और सब्जू की मातरा कम हो और फिजिकल अक्टिविटी यानि कसरत का कम होना cancer के चार बड़े कारणों में आता है साथ ये साथ कुछ वाइरस और बैक्टीरिया से होने वाले infection की वज़े से भी cancer हो सकता है जैसे कि HPV या Hepatitis B वाइरस कुछ रेडियेशन भी इतनी स्ट्रॉंग होती है जो हमारे सेल्स के DNA में changes कर सकती है और इनकी वेज़े से हमें cancer होता है उसका सबसे बड़ा example है UV rays हमारे उनके बढ़ते बढ़ते भी cancer होने के chances बढ़ जाते हैं क्योंकि देखा ग प्रतिशत तक cancer cases अपनी आदतों को ठीक करके ही कम किये जा सकते हैं वैसे आदे से जादा बीमारिया तो हमारे खुद के रहने के तरीकों से ही होती है हमें अपने अंदर chemicals डालने हैं खराब खाना है exercise नहीं करनी है लेकिन हमें कोई बीमारी नहीं चाहिए और हमें cancer भी नही पता है क्या करना है like comments देने हैं अपने और share करना है share से मुझे याद आया कि अगर आपको लगता है इस चैनल पर कम views हैं कम subscribers हैं जो कि कुछ लोग comment में कहते हैं तो मैं आपको बता दूं कि आप ही हैं वो लोग जो से share करके इसके views बढ़ा सकते हैं subscribers बढ़ा सकते हैं तो जितने भी contact से आपके सब को share कर दो और अगर आप पहली बार इस चैनल पर आये हैं इस वीडियो के द्वारा तो subscribe किये बिना मच जाना